अरस्तु के बारे में हमने लगभग सारी बातें पढ़ ली हैं कि उसका जीवन कैसा था, स्लेवरी के बारे में क्या विचार थे, स्लेव सिस्टम के बारे में, सिटीजनशिप के बारे में, स्टेट के बारे में, आइडियल स्टेट, कॉन्स्टिट्यूशन, जस्टिस, तो सभी के बारे में हम पढ़ लिया है। तो अब हम आखिर में ये देखते हैं कि अरस्तु का पॉलिटिकल थॉट में या राजनीति विज्ञान में क्या-क्या कंट्रीब्यूशन है जो आज भी हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। Aristotle को पहला राजनीतिक वैज्ञानिक कहा, विज्ञानी कहा जाता है, यानी कि पहला पॉलिटिकल साइंटिस्ट जिसने साइंटिफिक तरीके से पॉलिटिक्स का अध्ययन किया था, और राजनीति विज्ञान का पिता भी इसे ही कहा जाता है, Aristotle को ही। तो इसका कंट्रीब्यूशन देख लेते हैं। सबसे पहले इसने कहा concept of rule of law. उसने रूल ऑफ लॉ की बात कही थी। हमने देखा था कि मोनार्की को उसने आइडियल फॉर्म में ले लिया और उसको ये लगा कि प्रैक्टिकेबल नहीं है, तो उसके बाद उसने कहा अगर प्रैक्टिकेबल मोनार्की अच्छे रूलर नहीं मिलते तो सबसे बेस्ट शासन है रूल ऑफ लॉ। उसने कहा था रूल ऑफ मैन से बेटर है रूल ऑफ लॉ, यानी कि कानून का शासन व्यक्ति के शासन से बेहतर है। ये एक ऐसा कंट्रीब्यूशन था जो आज भी मान्य है। आज सभी देश इस बात को मान्यता देते हैं कि कानून का शासन बेहतर है। व्यक्ति को यदि कानून से ऊपर कर दिया जाएगा तो शक्ति का दुरुपयोग निश्चित रूप से करना शुरू कर देगा। तो पहला कंट्रीब्यूशन ये था। Natural origin of law state और नेचुरल ओरिजिन ऑफ स्टेट, उसने कहा कि राज्य नेचुरल ढंग से बना, जैसे परिवार, गांव, समुदाय बना है, उसी तरह नेचुरल तरीके से राज्य का निर्माण भी हुआ है। ऑर्गेनिक थ्योरी उसने दी थी। आज भी कई विचारक इस बात से सहमत हैं और नेचुरल ओरिजिन ऑफ स्टेट को मान्यता देते हैं। Reconcile the principle of liberty and authority. Authority और लिबर्टी में विरोधाभास माना जाता है कि सरकार के पास जितनी ज़्यादा अथॉरिटी होगी, जनता की लिबर्टी उतनी ही कम हो जाएगी। जनता के पास जितनी ज़्यादा लिबर्टी होगी, सरकार की अथॉरिटी उतनी ही कम हो जाएगी। तो Aristotle ने अपने सिद्धांतों में रिकॉन्साइल करने की कोशिश की है कि ये दोनों साथ-साथ भी रह सकते हैं यदि शासक जनता के हित में काम करे, यदि शासक इंटे-, इंटेलेक्चुअल भी है और ईमानदार भी है, तो कोई टकराव नहीं होता, क्योंकि उनका ये मानना था प्लेटो की तरह Aristotle का भी कि व्यक्ति के हित और राज्य के हित में कोई टकराव नहीं है। तो दोनों लिबर्टी और अथॉरिटी दोनों साथ साथ रह सकते बिना एक दूसरे को चैलेंज किए हुए कि ये बात कही थी। Emphasize the principle of maximum happiness of the maximum number of people. उसने कहा था कि राज्य अस्तित्व में क्यों आया और क्यों बना हुआ है। वो ये कहता था राज्य सिर्फ व्यक्ति के जीवन को बेहतर बनाने के लिए अस्तित्व में, व्यक्ति को जीवन को सुरक्षित रखने के लिए, उसको बेहतर बनाने के लिए ही राज्य है और बना हुआ है। तो उसने एक किस्म ये कहा था कि राज्य को उसने जब काम भी बताए, राज्य के उद्देश्य भी बताए, तो उसने कहा था इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के जीवन को सुखी बनाना है, बेहतर बनाना है। बाद में जो उपयोगितावादी विचार, यूटिलिटेरियनिज्म, यूटिलिटेरियनिज्म जो विचारधारा आई जिसको जर्मी बेंथम ने शुरू किया था, तो वो उसकी शुरुआत हम Aristotle के विचारों से ही देख सकते हैं। इम्पोर्टेंस ऑफ पब्लिक ओपिनियन, उसने पब्लिक ओपिनियन को महत्व दिया, जैसे उसने रिवोल्यूशन में भी बताया, रिवोल्यूशन की जो, अ, बताए थे कॉजेज बताए थे और उसके प्रिवेंशन के, अ, तरीके जो बताए थे कि इसको कैसे रोका जाए, तो उसमें कहा था पब्लिक ओपिनियन बहुत महत्वपूर्ण है। और जो मिक्स कॉन्स्टिट्यूशन की बात की थी तो उसमें भी ये पब्लिक ओपिनियन को बहुत महत्व देता है। Separation of power, deliberative, magisterial and judicial. हालांकि जिस तरह से आज सरकार में शक्तियों का विभाजन होता है, विधायिका में, कार्यपालिका में और न्यायपालिका में, उस तरह का तो विभाजन उसने नहीं किया, लेकिन कुछ कुछ उसी तरह का उसने काम किया था। डेलिबरेटिव, मैजिस्ट्रियल, मैजिस्टेरियल और जुडिशियल। तो न्यायिक शक्तियाँ या कार्यपालिका शक्तियाँ या मैजिस्ट्रेट पावर जो है, इसमें उसने विभाजन करने की कोशिश की थी। तो एक शक्ति एक हाथ में केंद्रित ना करके, जैसे मोनार्की में सिर्फ राजा के पास ही सारी शक्तियाँ होती थी, उसको ना करके इसने शक्तियों के बंटवारे की बात की थी, जो बाद में फिर मॉन्टेस्क्यू के विचारों में हमें और स्पष्ट रूप से देखने को मिलता है। Conservative preservation of existing institution, conservative रूढ़िवादी विचारों का था, यानी कि वो, अ, सिस्टम को जो एग्जिस्ट इंस्टीट्यूशन थे उनको ही <clears throat> preserve रखना चाहता था, बनाए रखना चाहता था, उनको चैलेंज नहीं करता था। इम्पोर्टेंस टू मिडिल क्लास, उसने अपना जो मिक्स कॉन्स्टिट्यूशन का जो सिद्धांत दिया था तो उसमें ये कहा था कि शासन सबसे बेहतर मिडिल क्लास करेगा, न अमीर वर्ग करेगा न गरीब वर्ग करेगा। तो यहाँ मिडिल क्लास को महत्व देता है और उसको सबसे अच्छा शासक उसको मानता है जब अपने मिक्स्ड कॉन्स्टिट्यूशन की जिसमें, अ, जिसमें एरिस्टोक्रेसी और, उम, डेमोक्रेसी को मिक्स करने की बात करता है।
Strong plea for private property, private property को उसने महत्व दिया। आज भी बहुत सारे विचारक हैं, जैसे बाद में जॉन लॉक ने प्रॉपर्टी के अधिकारों को नेचुरल राइट्स में शामिल किया। आज भी संपत्ति का अधिकार लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। प्लेटो ने जो महत्व नहीं दिया था प्रॉपर्टी को, खासकर गार्जियन क्लास के लिए, उसने उसका विरोध किया और ये महत्व दिया कि प्राइवेट प्रॉपर्टी व्यक्ति के जीवन के लिए, उसको अपने काम करने के लिए, उसके अपने विकास के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आज भी प्रॉपर्टी, राइट टू प्रॉपर्टी एक डिस्कशन का विषय है और इसको महत्वपूर्ण माना जाता है। फर्स्ट रियलिस्ट थिंकर, पहला व्यवहारिक थिंकर था। उसके व्यवहारवादी विचार हम उसके सारे सिद्धांतों में स्लेवरी की थ्योरी हो या फिर रिवोल्यूशन हो या जस्टिस हो, हर एक में उसके व्यवहारवादी विचार हमें देखने को मिलते हैं। Separation of politics and ethics, उसने राजनीति को और एथिक्स को, नीति शास्त्र को अलग-अलग कर दिया था। ये अलग-अलग चीज़ें हैं, उनको मिक्स करने की आवश्यकता नहीं है। ग्रेट इंडिविजुअलिस्ट था। State exist for the moral development of individual, बहुत महान व्यक्तिवादी, यानी कि उसके केंद्र में उसकी सोच, जो भी सिद्धांत दिया उसने, जो भी विचार दिए, उसके केंद्र में सिर्फ एक था कि किस तरह व्यक्ति के जीवन को ज़्यादा सुखमय बनाया जाए, उसके जीवन को ज़्यादा बेहतर बनाया जाए। स्टेट के बारे में भी उसने स्टेटमेंट शुरू में दी थी कि वे व्यक्तियों के हितों को सुरक्षित करने के लिए, उनके जीवन को बेहतर बनाने के लिए राज्य अस्तित्व में है। जब भी सरकारों की बात कहता कि कौन सी सरकार बेहतर है, तो इसी आधार पे उसका एनालिसिस करता है कि वो व्यक्ति के हितों को कितना ज़्यादा अच्छे से पूरा करती है। जैसे परवर्टेड फॉर्म और नॉर्मल फॉर्म की भी जब बात की, उसने मोनार्की को, एरिस्टोक्रेसी को और पॉलिटी को बेहतर क्यों बनाया? क्योंकि इनमें जनता के हित में शासन किया जाता है। और दूसरी जो है टायरनी या ओलिगार्की या डेमोक्रेसी, जिसको परवर्टेड फॉर्म मानता है, उसको परवर्टेड फॉर्म में क्यों रखा? क्योंकि वहाँ पर शासक जो है वो अपने हित में काम करता है, जनता के हित में काम नहीं करता। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि Aristotle एक महान व्यक्तिवादी था। ये व्यक्तिवाद फिर बाद के विचारकों में हमें जैसे हॉब्स में भी, लॉक में भी, रूसो में भी, और बाद में जे एस मिल के विचार में, कई विचारकों में फिर बाद में व्यक्तिवाद को बहुत महत्व दिया गया, खासकर उदारवादी विचारधारा में। Close relationship between politics and economics, तो उसने देखा कि एक रिलेशनशिप बताई उसने कि पॉलिटिक्स और इकोनॉमिक्स अलग-अलग नहीं हैं, दोनों बहुत ज़्यादा एक दूसरे से लिंक हैं। जो प्रॉपर्टी की भी जो उसने बात की थी, तो उसमें यही बात थी कि आर्थिक मुद्दे हमेशा राजनीतिक मुद्दों को प्रभावित करते हैं। कंपैरेटिव मेथड ऑफ स्टडी, एक सौ अट्ठावन देशों के संविधानों का कंपैरिजन उसने किया जब उसने मिक्स्ड कॉन्स्टिट्यूशन का जो बात की थी। तो उसने कंपैरेटिव मेथड आज भी बहुत ज़्यादा साइंटिफिकली महत्वपूर्ण माना जाता है कि साइंटिफिक स्टडी के लिए कंपैरेटिव स्टडी होना बहुत ज़रूरी है। तो पहले, पहला जो तुलनात्मक राजनीति का पिता भी Aristotle को ही कहा जाता है कि उसने तुलनात्मक अध्ययन अपने विषयों को अपने जो किताबों में किया था, तुलनात्मक तरीके से सभी सिटी स्टेट्स के गवर्नमेंट्स का या संविधान का अध्ययन उसने किया था। Inductive method, scientific approach of study, inductive method और डिडक्टिव मेथड। प्लेटो ने डिडक्टिव मेथड अपनाया था, इसने इंडक्टिव मेथड अपनाया था। इंडक्टिव मेथड को साइंटिफिक अप्रोच माना जाता है और जो अगर साइंटिफिक तरीके से स्टडी करनी पड़ती है तो इंडक्टिव मेथड अपनाया जाता है। उसकी अप्रोच साइंटिफिक थी, इसलिए उसको राजनीतिक विज्ञान का पिता भी कहा जाता है। तो ये सारे विचार इनका के आधार पर हम मानते हैं कि अरस्तु का राजनीतिक विचारों के इतिहास में महत्वपूर्ण योगदान रहा है। धन्यवाद।